और पूरे देश में हतियारों की मंडी के नाम से प्रचलित मुंगेर में अब अवैध हतियारों की मंडी हाई टेक हो गई है दरसल अब अवैध हतियारों का मंडी सोशल मीडिया साइट से चल रहा है यूट्यूब फेस्बुक के साथ साथ इंस्टाग्राम के जरिये हतियारों की ओनलाइन बुकिंग की जाती है ग्रुप में तरह तरह के हतियारों के फोटो और वीडियो डाल कर उन्हें प्रदर्शित किया जाता है जिसमें ये भी लिखा जा रहा है कि लेना हो तो कॉन्टाक्ट करें ताकि लोग उसे देखें और ओनलाइन ओर्डर भी कर सकें जिसके बाद हतियारों की ओफ लाइन डिलिवरी की जाती है और इस बात का खुलासा दिल्ली पुलिस के स्पेशल सेल ने किया था हालाकि अभी तक इस ग्रुप का संचालन कहां से हो रहा है और कौन कर रहा है इसका खुलासा नहीं हो पाया है इस मामले में आमस एक्सपर्ट अबधेश कुमार से बात की समवात दाता अरुंट शर्मा ने यह अपने घर के पास सिर्फ देशी मुर्गियों को पाल कर हर साल 6 लाग कमा रहे हैं आप भी यह करना चाहते हो तो फ्रीडम आपको अभी डाउनलूड कीजिए सप्लाइक देते हैं हमने भी उस गुरूप को खंगाला यूटूप पे उस चीज को हमने भी सर्च किया तो आप देख सकते हैं कि यहां पे जो है इस गुरूप में जो है अजाद गुरूप मुंगर लिखा हुआ है अगर जो pistols है आप देख सकते हैं कि हिएा प cricket की काई फोटो बनी है साथ में यह भी लिखा है लेना हो तो contact तो ऐसे कई पिश्टल के हैं कई न्यूज हैं कई वेपन के उन्होंने फोटो डाल रखे हैं आप देख सकते हैं कि पिश्टल चलाते हुए भी कही वीडियो डाला गया है ताकि लोग यहां से इसको देख के इसको पसंद करें के वो ले ओर्डर करें तथा यहां से जो है वो स जाता होगा लेकिन जो खुलासा हुआ वो कापी ताजू बाला है इसी विशे पर आज जो है जो आर्म्स एक्सपर्ट है जिले के जिनका अपना एक यूट्यूब चैनल है जहां लोगों को हत्यार के विशे में बताते हैं जो लीगल वेपन से उसकी विशे में बताते हैं हम से जानेंगे क्या यह पोसीबुल है मुगय का हत्याय कमंडी में कैसा बदलावाया तो सबसे पहले तो स्वागत है अब्देश जी आपके आपका क्या लगता है कि कुछ बदलावाया है देखिए आम तसकर डाल डाल पुलीस पात पात तो यह तसकर जो है तो यह हाटेक काम किया है इसके पहले इंटरनेशनली यह होता था आपका यह कहना कि यह मुंगेर का गुरूप है या मुंगेर के बाहर का तो इसमें हम सहमत है मुंगेर के आदमी को बहुत ज्यादा समझदारी इस तरह का नहीं है हो सकता है बाहर का गुरूप हो बाहर से ऑपरेट करता हो औ को order यहां करता हो और यह यहां से delivery मिलता हो इस विसे पर हमने जिला के प्लिस कप्तान से भी बात की तो उन्हों ने कहा कि यह मामला भी उन तक नहीं आया लेकिन यह मामला जो है विल्कुल गंगर है और जांच का विसे जांच के बादी पता चल पाएगा यह जो साइट है यह जो यूट्यूब का लिंक है या फेस्बूक का लिंक है या इंस्टा का लिंक है यह कहां से चलाया जाता है ताकि इस बात का जो पता लगाके इस पर जो है सगन से सगन या बहुत ही हाट जो है वो कायवाई किया जाए और दानापुर के फुलवारी श्रिप में एक शादी चर्चा का विशे बनी वी है